हेलो ऑल, आज मैं एक ऐसे प्लांट के बारे में बात करूंगी जो कि समर्स में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फूल देता है। साथ ही ये एक बेल है जो कि आप टेरेस पे या किसी भी वॉल के सहारे ऊपर चढ़ा दें तो बहुत ही कम टाइम में ये जल्दी फैलती है और फ्लावर्स तो एक ब्रांच में खूब आते हैं। रोज़ इसमें फ्लावर्स खिलते हैं। जी हाँ, मैं मॉर्निंग ग्लोरी की बात कर रही हूँ, जिसको ipomoea भी कहते हैं। ये मैं रिसेंटली ही लाई थी, तब इसकी ग्रोथ नहीं थी, बट अब एक दो महीने हो गए हैं और देखिए कितना घना हो गया है ये। इस तरह ट्रम्पेट के शेप के फ्लावर्स आते हैं इसमें। ये कई कलर्स में भी आता है और जब बहुत सारे एक साथ खिलते हैं तब ये बहुत ही सुंदर दिखता है। इसके फ्लावर्स सुबह सुबह खिलते हैं और शाम तक ख़त्म हो जाते हैं। एक दिन के लिए ही होते हैं फ्लावर्स, फिर नेक्स्ट डे दूसरी कलियां खिलती हैं। इस तरह ये बेल आपस में ही लिपटती जाती है। मैंने इसे बीज से भी लगाया था। ये देखिए, कुछ नई सीडलिंग्स तैयार हो गए हैं यहाँ। एक साथ सात से आठ सीडलिंग तैयार हो गए हैं। अब तो इनमें ट्रू लीव्स भी आ गई हैं। बहुत ही आसानी से ये बीज जल्दी से लग जाते हैं। फरवरी या मार्च में इसके बीज लगाए जा सकते हैं। और यहाँ आपको दो मैच्योर स्टेम्स दिख रही होंगी, ये पुरानी स्टेम्स हैं। ये जो भी बेल है वो आपस में ही उलझती रहती है। इनको इस तरह से स्टिक्स के सपोर्ट के साथ ऊपर चढ़ा दें। वैसे तो ये अपने आप ही चढ़ती रहती हैं, नहीं तो आसपास के पौधों की पत्तियों को भी पकड़ के चढ़ जाएंगी। तो बेटर है इसको गाइड कर दें स्टिक्स पे चढ़ने के लिए। अभी इसमें तीन स्टिक्स लगी हुई हैं जिस पे ये चढ़ गया है पूरी तरह से। तो मैं आज इसके लिए ट्रेलिस भी बनाऊंगी। कम खर्च में अच्छे से घर पे हम बना सकते हैं ट्रेलिस। ये मैंने ऐसे ही एडिशनल लगाई थी जो कि इस पे भी अब चढ़ गई है अब बेल। पानी इसको तभी दें जब ऊपर से मिट्टी सूख जाए। ओवर वाटरिंग से ये ख़राब हो जाता है पौधा। धूप की बात करूं तो इसके लिए मॉर्निंग या इवनिंग की धूप सही रहती है। तेज़ धूप में ये थोड़ा स्ट्रेस में आ जाता है और पत्तियां ड्रूप होने लगती हैं। तो बारह बजे के बाद इसको शेड में रख दें या ग्रीन नेट के नीचे। हमारे यहाँ टेम्परेचर चालीस भी क्रॉस कर जाता है, तब इसके फ्लावर्स को खिलने में दिक्कत होती है। ये मार्च अप्रैल मई तक अच्छी फ्लावरिंग करता है और फिर मानसून में।
Trellis आजकल बनी बनाई भी ऑनलाइन मिल जाती है या नर्सरी या सीड शॉप पे भी आराम से मिल जाती है। ट्रेलिस आप किसी भी बेल वाले पौधे के लिए बना सकते हैं। मैं आज अभी बनाने जा रही हूँ इस पौधे के लिए, वो भी इत कम टाइम और कम खर्च में। उसके लिए मैंने ये बांस की खपच्चियाँ ली हैं। हम इसको खपच्चियाँ कहते हैं, आपकी लैंग्वेज में हो सकता है कुछ और भी कहते हों। हाइट करीब आठ से दस फुट की ली है। आप अपने हिसाब से इसको मनचाही हाइट दे सकते हैं। ये मैंने चार ली हैं। इनके साथ मैंने ये जो सीखों वाली झाड़ू होती है उसकी कुछ सीखें निकाल ली हैं। ये फ्लेक्सिबल होती हैं तो आराम से मुड़ जाएंगी। और इनको बांधने के लिए ये डोरी ली है। सबसे पहले ये स्टिक्स लगा दूंगी। आप इनको जितना हो सके गमले के अंदर डालें। जितना अंदर होंगी उतनी ही मजबूती रहेगी। मैं भी जितना अंदर जा सकता है इनको डाल दूंगी। इसको इक्वल डिस्टेंस पे लगाने की कोशिश करूंगी ताकि बेल इवनली घूम सके। ध्यान रखें कि फांस हाथ में ना लग जाए। उसके लिए या तो आप ग्लव्स पहन लें या कोई कॉटन का कपड़ा लपेट के फिर लगा सकते हैं। मैं इनको सीधी ना लगा के थोड़ा तिरछा लगा रही हूँ ताकि ऊपर आते तक ये चौड़ी हो जाए। ये खपच्चियाँ करीब मेरे को पचास रुपये में मिली। रीजन वाइज रेट में फ़र्क हो सकता है। बस अब मैं सीखों को इस डोरी से बांध दूंगी। सीखों को इस तरह घुमा के बांधें ताकि इस तरह से कर्व आ सके। मैं इस तरह से मैं सारी ही बांध दूंगी। खाद की बात करूं तो इसमें वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, नीम खली, बोन मील, एनपीके, सीवीड ये सब भी दे सकते हैं। महीने दो महीने में एक बार डालें तो उतना ही काफ़ी है इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए। ये थोड़ा डेलिकेट पौधा है तो इसीलिए ज़्यादा खाद ना दें। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, जब टेम्परेचर तीस तक हो तब ये अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ज़्यादा गर्मी में हो सकता है इसके फ्लावर्स ना खिलें तो घबराएं नहीं। जैसे ही मौसम चेंज होगा, टेम्परेचर गिरेगा, वैसे ही इसके फ्लावर्स भी खिलने लगेंगे। तेज़ गर्मी में इसको डायरेक्ट सनलाइट से बचाएं। उसके लिए इसको शेड वाली जगह या ग्रीन नेट के नीचे रख दें। इंसेक्ट्स और पेस्ट का अटैक ना हो उसके लिए नीम ऑयल का स्प्रे करते रहें वीक में दो बार। अभी कुछ दिन पहले ही इस पे वाइट फ्लाइज़ का अटैक हो गया था, तब मैंने इस पे राख छिड़की थी इसके पत्तों पे, तो अब तो नहीं है वाइट फ्लाइज़। इस इस पे आप कच्चे दूध का भी स्प्रे कर सकते हैं, वो भी अच्छा रहेगा, मगर लेट इवनिंग या अर्ली morning ही करें।
इसके फ्लावर्स भी इतने डेलिकेट हैं कि देखिए, एक तो मुरझा ही गया। और ये देखिए दूसरा फ्लावर उसकी पेटल्स पे छेद छेद हो गए। इतने डेलिकेट होते हैं इसके फ्लावर्स। ये कंप्लीट हो गई trellis. देखिए, ये देखिए, सिर्फ 50 से 60 रुपए में ये trellis बन गई है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा इसको बनाने में। आप चाहें तो इन सीखों को थोड़ा और पास में लगा सकते हैं, मैंने थोड़ी दूरी पर लगाई है। बस जो भी लंबी बेल है को trellis पे लपेट दूंगी तो ये अपने आप ही ऊपर चढ़ जाएंगी। थोड़ा थोड़ा सा इसको आपको लपेटना पड़ सकता है और उसके बाद ये अपने आप ही चढ़ती जाएगी। ये खपच्चियाँ कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं गमले के साइज़ के अकॉर्डिंग। ये मेरा 12 इंच का सीमेंट का गमला है तो मैंने 4 लगाई हैं। आपका अगर छोटा हो तो 3 भी काफ़ी हैं और अगर बड़ा हो तो 5 से 6 भी लग सकती हैं। Trellis कई तरह से बन सकती है, नहीं तो आप चाहो तो 3 खपच्चियाँ ऐसे ही लगा दो तो उस पर भी ये आराम से चढ़ जाएगा। ये बनी बनाई लेनी है तो वो थोड़ी महंगी पड़ सकती है, तो आपके ऊपर है आपको कैसे लगानी है। बाकी इस पे मिस्टिंग करते रहें ताकि तेज़ गर्मी में ये बचा रहे। और ये जून जुलाई में हो सकता है फ्लावर्स ना दे, फिर मानसून स्टार्ट होते ही फ्लावर्स आने लगेंगे इस पर। उसके बाद नवंबर दिसंबर जब सर्दी होती है तब ये अपनी ग्रोथ रोक देता है। फिर फरवरी एंड या मार्च में फिर से ये ग्रोथ करने लगता है। उस वक्त आप चाहें तो इसकी प्रूनिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि सर्दी में इसकी पत्तियां झड़ जाती हैं और नीचे से ही खाली होने लगता है। कटिंग करने से नई ग्रोथ अच्छे से आने लगेगी और फिर से ये हरा भरा होगा। बाकी ये बहुत ही ईजी टू grow plant है। फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरी वीडियोस पे व्यूज़ खूब आते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते चैनल को। इससे अच्छा तो लगता है कि मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आपको इन्फॉर्मेशन भी दे पा रही हूँ, मगर आप जब सब्सक्राइब नहीं करते हैं तब डीमोटिवेट हो जाती हूँ। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब भी करें ताकि मोटिवेटेड रहूँ मैं। मेरी वीडियोस में आपको कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी कि इंटरनेट से अच्छी फ़ोटोज़ ले ली और फिर वीडियो बनाऊँ। नहीं, जो प्लांट्स मेरे पास हैं जैसे हैं मैं उन्हीं पर ही वीडियो बनाती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ इन्फॉर्मेशन। पहले खुद एक्सपीरियंस लेती हूँ और फिर आपको बताती हूँ। माना कि अब खूब इन्फॉर्मेशन मिल जाती है यूट्यूब या नेट पे, मगर हर एक पौधे की दिक्कत अलग-अलग हो सकती है। दिक्कत अलग-अलग होगी तो डेफिनेटली सल्यूशन भी अलग होगा। तो जहाँ सल्यूशन मिलता है एटलीस्ट उसको ही लाइक और सब्सक्राइब कर दें।
तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें। तब तक लिए बाय, टेक केयर।